सो हेगस कैसे वाई होप आप लोग अच्छे होगे तो गईस आज की वूड पर मैं आप लोगों को बता हूँ गा कि जो रेडीमी नाइ नई फोन है उसकी कैम के मेरी से कर सकते हो इस 2 व्याक गो इन व्याद के बारें बता ंगा जिससे आप अपने फोन की Camera Settinng एकदम से बिल्कुल ठीक कर सकते हो तो guys वीडियो को बिना skip के वीडियो को पूरा देख अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो के एक लाग जिर्रोर कर देना अगर चलर पर नहीं हो तो चलर दना सब्सक्राइब कर वेल आइकन प्रेश कर लें चलिए गैस आज की बीड़ो करते हैं Start तो guys simply अब आपके यहाँ पर करना क्या है आपका जो फॉन का camera application है उसे आपको simply open कर लेना है तो guys मैंने आपके अपना camera application open कर लिया है यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी camera quality यहाँ पर कितनी जादा खराब हो गई है तो guys अब आपके यहाँ पर क्या करना है आपको ऊपर three dots दिख रहा होंगे आपको simply इन ऊपर three dots पर click कर देना जैसे आप इन ऊपर दिख रहा है three dots पर click करोगे तो guys आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा अब आपको setting वाले option पर click कर देना पर click कर देना है अब guys मैं आपको बता दूँ इसे करने से क्या होगा जब आप इस setting कर दोगे तो guys आपका जो camera की setting है वो restore हो जाएगी और पहले की तरह बर्क करना है start हो जाएगी दूसरी setting आपको save of privacy mode वाली setting को भी on कर देना है इसके करने कोद आपकी जो settings है वो पूरी तरीके से restore हो जाएगी अब मैं दूसरी setting के बारे में बताता हूं दूसरी setting क्या है तो काफी अच्छी setting है आपके लिए वो phone के लिए भी काफी benefit setting है तो guys आपको simply आप क्या करना है आपका जो phone का power वाला button है उसे आपको एक बार दबाना है और आपको एक बार अपने phone को remote कर लेना है इससे आपका phone remote हो जाएगा और आपको एक camera difficult setting कर दीजेगा यह दौनों setting करने कोद आपकी जो camera setting है वो सही हो जाएगी मैंने इस setting की थी अपने phone में मेरी camera setting बेलकुल ठीक हो गई तो आप भी इसी तरीके से अपनी camera setting ठीक कर सकते हैं तो आज की वीडियो में पसेते नहीं अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के क्लाइग जिरू कर देगा चैनल पर नियूट चल सब्सक्राइग